देश भर में makar sankranti का पर्व अलग अलग तरह से मनाया जाता है। makar sankranti का जहाँ वैज्ञानिक महत्व है, वहीं इस पर्व को मनाने के पीछे धार्मिक मान्यताएँ भी हैं। पौराणिक कथाएँ भी इस पर्व के मानने के पीछे एक कारण है। मान्यताओं के अनुसार makar sankranti के दिन गंगा नदी का धरती पर अवतरण हुआ था। यही वजह है कि इस दिन गंगा नदी में स्नान करने का बहुत बड़ा महत्व माना जाता है। आइए जानते हैं makar sankranti से जुड़ी ऐसे ही कुछ मान्यताओं और महत्व के बारे में। यह पर्व भारतीय ज्योतिष के अनुसार पिता सूर्य और पुत्र शनि की मुलाकात के रूप में भी मनाया जाता है। ज्योतिषीय गणना के अनुसार गुरु की राशि धनु में विचरने वाले सूर्य ग्रह जब मकर यानी कि शनि देव राशि में प्रवेश करते हैं तो माना जाता है कि इस दिन भगवान सूर्य अपने पुत्र शनि से मिलने खुद उनके घर जाते हैं। यही वजह है कि इस खास दिन को makar sankranti के नाम से पहचाना जाता है। दूसरी मान्यता के अनुसार makar sankranti के दिन ही गंगा जी भागीरथ के पीछे पीछे चलकर कपिल मुनि के आश्रम से होती हुई सागर में जा मिली थी। कहा जाता है कि गंगा को धरती पर लाने वाले भागीरथ ने अपने पूर्वजों के लिए इस खास दिन तप किया था। उनका तप स्वीकार करने के बाद इस दिन गंगा समुद्र में जाकर मिल गई थी। यही वजह है कि makar sankranti पर गंगा सागर में मेला लगता है। महाभारत के भीष्म पितामह ने अपने प्राण त्यागने के लिए सूर्य के मकर राशि में आने का इंतजार किया था। सूर्य के उत्तरायण यानी सूर्य का मकर राशि से उत्तर की ओर जाने के समय देह त्याग करने या मृत्यु को प्राप्त होने वाली आत्माएँ कुछ काल के लिए देवलोक में जाती हैं, जिससे आत्मा को पुनर्जन्म के चक्र से छुटकारा मिल जाता है और इसे मोक्ष की प्राप्ति भी कहा जाता है। अतः इस पर्व को मनाने के पीछे यह मान्यता भी है। कहा जाता है कि makar sankranti के दिन भगवान विष्णु ने असुरों का अंत कर युद्ध समाप्ति की घोषणा करते हुए सभी असुरों के सिर को मंदार पर्वत के नीचे दबा दिया था। इस प्रकार यह दिन बुराइयाँ और नकारात्मकता के अंत का दिन भी माना जाता है। आइए जानते हैं makar sankranti का वैज्ञानिक महत्व। makar sankranti के समय नदियों में इवेपोरेशन होती है। इससे कई तरह के रोग दूर हो सकते हैं, इसलिए इस दिन नदियों में स्नान करने का विशेष महत्व है। makar sankranti के समय नॉर्थ इंडिया में ठंड का मौसम रहता है। इस मौसम में तिल गुड़ का सेवन सेहत के लिए लाभदायक रहता है। यह चिकित्सा विज्ञान भी कहता है। इससे शरीर को एनर्जी मिलती है और यह एनर्जी सर्दी में शरीर की रक्षा करता है। पुराण और विज्ञान दोनों में सूर्य की उत्तरायण स्थिति का अधिक महत्व है। सूर्य के उत्तरायण होने पर दिन बड़ा होता है। इससे मनुष्य की कार्य क्षमता में वृद्धि होती है। प्रकाश में वृद्धि के कारण मनुष्य की शक्ति में भी वृद्धि होती है। इस दिन से रात छोटी और दिन बड़े होने लगते हैं। दिन बड़ा होने से सूर्य की रोशनी अधिक होगी और रात छोटी होने से अंधकार कम होगा। इसीलिए makar sankranti पर सूर्य की राशि में हुए परिवर्तन को अंधकार से प्रकाश की ओर अग्रसर होना माना जाता है। आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।